हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में काफ़ी क्रूशियल और इम्पोर्टेंट टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं जिसको आपको रेगुलर बेसिस पे फेस करना पड़ता है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे कि STOP LOSS HUNTING है क्या, हम इस कॉन्सेप्ट को समझेंगे और इसके बाद हम अपने आप को STOP LOSS HUNTING से कैसे बचा सकते हैं और STOP LOSS HUNTING के द्वारा जो हमें नुकसान होता है उस लॉस को हम कैसे अवॉइड कर सकते हैं ये हम सीखेंगे और एट लास्ट हम यहाँ से प्रॉफिट कैसे बना सकते हैं वो भी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें अगर आप अपने आप को STOP LOSS HUNTING से आगे प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट आपको देखने को मिल रहा है ये आपका भारती एयरटेल का डेली टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। अब यहाँ पे हमने डेली टाइम फ्रेम वाला चार्ट क्यों लिया, क्योंकि यहाँ पे हमें रेगुलर बेसिस पे STOP LOSS HUNTING देखने को मिल जाता है। आप जिस भी टाइम फ्रेम में ट्रेड करते हो वहाँ पे आप ट्रेड कीजिए, अगर आपको कभी भी STOP LOSS HUNTING देखने को मिलता है तो आप वहाँ से अपने आप को प्रोटेक्ट करते हुए प्रॉफिट बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि ये जो STOP LOSS HUNTING है वो होता क्या है। तो यहाँ पे देखिए प्राइस आपका कंटिन्यूअसली नीचे से ऊपर साइड की तरफ जा रहा है। अब जो भी लोग बाई करेंगे यहाँ पे, यहाँ पे या यहाँ पे, वो यहाँ पे एसएल रखेंगे या फिर यहाँ पे एसएल रखेंगे और कंटिन्यूअसली एसएल रख के बाई करते जाएंगे, एसएल को ट्रेल करते जाएंगे। लेकिन यहाँ पे क्या है, एकाएक विदाउट एनी रीजन प्राइस में हमें ड्रास्टिकली डाउनफॉल मूव देखने को मिला और जिनका भी एसएल यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे या फिर यहाँ पे हो, उन सब का क्या होगा, एसएल हिट होगा। और सिर्फ आपका एसएल हिट करने के लिए प्राइस नीचे आया और उसके बाद क्लोजिंग आपका इसी लाइन के आसपास दिया, फिर यहाँ पे जो अप ट्रेंड मूव है वो कंटिन्यू देखने को मिल रहा है। यानी यहाँ पे जो प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आया है वो आपका एसएल को हंट करने के लिए आया है। यानी यहाँ पे हमें clear cut stop loss hunting देखने को मिल रहा है। अब STOP LOSS HUNTING तो हम समझ गए कि प्राइस में फ्लक्चुएशन देखने को मिलता है, सिर्फ आपको टेल देखने को मिलता है, यही टेल आपका नीचे आता है और ये आपका एसएल को हिट करवा देता है। तो इससे हम अपने आप को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं वो समझने की ज़रूरत है और फिर हम इससे कैसे प्रॉफिट बना सकते हैं वो भी यहाँ पे समझने की ज़रूरत है। अब यही कॉन्सेप्ट यहाँ पे हमें समझने की ज़रूरत है। इससे पहले हमारे पास मल्टीपल एग्जाम्पल है। यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे प्राइस आपका एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। अब जो भी लोग यहाँ पे बाई किए होंगे वो थोड़ा नीचे अपना एसएल लगाए होंगे। अब जहाँ पे भी आप एसएल लगाए होंगे प्राइस आपका नीचे आया है, यहाँ पे आपका एसएल हंटिंग हुआ है और आपका एसएल हिट हुआ होगा। यानी जो भी लोग बाई किए उनका एसएल यहाँ पे हिट हो गया। अब जो भी लोग यहाँ पे बाई चांस सेल किए होंगे प्राइस आपका अपसाइड की तरफ गया है और यहाँ पे आपका SL HUNTING हुआ है, यानी यहाँ पे आपका एसएल हिट हुआ है। तो यहाँ पे आप बाई करो, सेल करो, किसी भी डायरेक्शन में आप ट्रेड करो, आप STOP LOSS HUNTING के शिकार बन सकते हैं। यहाँ पे आपका एसएल विदाउट एनी रीजन सिर्फ आपका फ्लक्चुएशन से एसएल हिट हो सकता है। तो इस वीडियो में हमें यही देखना है कि यहाँ पे जो हमारा एसएल हिट हो रहा है और ये आपको रेगुलर बेसिस पे टाइम टू टाइम जल्दी देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन आपको हफ्तों में या महीनों में एक दो बार जरूर हमें देखने को मिल जाता है। और ये विदाउट रीजन जहां पे हमारा प्रॉफिट बन सकता है वहां पे हमारा STOP LOSS हिट करवा देता है। इससे बचने की जरूरत है। कैसे बच सकते हैं वो समझने की जरूरत है। सबसे पहले देखिए यहाँ पे आपका मार्केट एक डायरेक्शन है, यानी मार्केट में हमें क्लियर कट अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है। अब जो भी लोग जहां पे भी बाई करेंगे STOPLOSS कहीं ना कहीं लगाएंगे और विदाउट STOPLOSS आपको ट्रेड करने की सलाह नहीं दिया जाता और ट्रेड करना भी नहीं चाहिए। तो यहाँ पे प्राइस आपका नीचे आएगा, ये आपका एसएल हिट करेगा ही करेगा। इससे हम अपने आप को नहीं बचा सकते हैं और इससे बचने के लिए हम बहुत ज़्यादा नीचे एसएल भी नहीं रख सकते हैं, क्योंकि ये डेली बेसिस पे नहीं आता, ओकेजनली आता है। तो ये नीचे आएगा, हमारा एसएल हिट करेगा ही करेगा और यहाँ पे हमें लॉस उठाना ही पड़ेगा। अब इसका मतलब ये नहीं कि हम अपने ट्रेड को लॉस में ही ख़त्म करें। यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमारा लॉस हो रहा है इस लॉस को हम रिकवर करेंगे। अब इस लॉस को हम रिकवर करके हम फाइनली प्रॉफिट में कैसे आ सकते हैं, ये चीज़ हमें समझने की ज़रूरत है, क्योंकि STOP LOSS HUNTING से कोई भी आपको बचा नहीं सकता है। और इसके कारण से अगर आप STOPLOSS में मॉडिफिकेशन करते हैं तो जो आपको रेगुलर बेसिस पे प्रॉफिट मिलता हुआ आ रहा उससे आप वंचित रह जाएंगे, वो आपको नहीं मिल पाएगा। इसलिए इसको देखते हुए हमें अपने ट्रेडिंग स्ट्रेटजी में कोई चेंजेस नहीं करना है। हमारा एसएल हिट होता है तो होने दीजिए। अब इसके बाद क्या ट्रेड करना है, अगर हमें यहाँ पे जो ओपनिंग प्राइस और क्लोजिंग प्राइस में ज़्यादा कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, ये चीज़ आपको ध्यान देना है। अगर इसमें लंबा टेल बन गया, इतना लंबा टेल बन गया, तो फिर हमें ये डाउन ट्रेंड का इंडिकेशन देगा, यहाँ पे हम कुछ नहीं करेंगे। लेकिन अगर आपका ओपनिंग और क्लोजिंग प्राइस में ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो ट्रेंड आपका चल रहा है यानी इसके हाई को मार्क कर लेंगे और जैसे ही प्राइस इसके हाई को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा यहाँ पे हम वापस से बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे विदाउट कोई रीजन के रहे हुए। तो जैसे हमने यहाँ पे कंफर्म किया कि इसके ओपन क्लोज में ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है, लॉन्ग बॉडी नहीं है, तो हम क्या करेंगे, इसके हाई को मार्क करेंगे और जैसे प्राइस इसके हाई को ब्रेक करके ऊपर निकलता हम बाई साइड की तरफ ट्रेड लेंगे और जो भी पहले आपका एसएल था जो हिट हुआ था वही आपको एसएल रखना है, यानी प्रीवियस स्विंग लो, ये हमारा एसएल के रूप में काम करता हुआ दिख सकता है। और इसके बाद प्राइस आपका कंटिन्यूसली आपका ऊपर साइड की तरफ गया और यहाँ पे जो हमें नुकसान हुआ है एसएल हिट होने के कारण, उस नुकसान को हम आसानी से रिकवर कर सकते हैं। अब लोगों को क्या डर लग जाता है, जो एसएल हिट हुआ मतलब लोग यहाँ पे डर जाते हैं, अब दोबारा ट्रेड करेंगे दोबारा भी हमारा एसएल हिट होगा। दोबारा एसएल हिट नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे ट्रेंड में कोई चेंजेस नहीं आया है। ये सिर्फ मार्केट से थोड़े लोगों को खाली करने के लिए काम करवाया जाता है और ये आपका बेसिकली ऑपरेटर्स और बिग प्लेयर के लिए करवाया जाता है। और वहां पे क्या करते हैं, बड़े प्लेयर्स को यहाँ पे डुअल बेनिफिट मिलता है। प्राइस जैसे ही नीचे साइड की तरफ आता है, आपका एसएल हिट होता है, आप ट्रेड से एग्जिट करते हो। एट द सेम टाइम वो वहां पे ट्रेड में एंट्री करते हैं, यानी वो क्या करते हैं, उनको यहाँ पे लोअर लेवल पे एंट्री करने का मौका मिल जाता है। और एट द सेम टाइम बहुत जल्द प्राइस आपका ऊपर आता है और वो यहाँ से धीरे धीरे करके अपने ट्रेड से एग्जिट भी हो जाते हैं, बहुत जल्द प्रॉफिट बना के निकल भी जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पे आपको ज़्यादा कुछ डरने की जरूरत नहीं है, जो ट्रेंड है वो कंटिन्यू ही रहेगा, ज़्यादा कोई चेंजेस नहीं आएगा। तो इसलिए जैसे इसके हाई को ब्रेक करके प्राइस ऊपर जाता है, आप दोबारा बिना डरे हुए बाई साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट कीजिए और प्रीवियस स्विंग लो के बेसिस पे आप अपना एसएल रख सकते हैं, या फिर यहाँ पे आप चाहो तो एसएल का छोटा सा भी कर सकते हो, यानी एसएल थोड़ा सा छोटा भी आप रख सकते हो। और फिर इसी तरीके से अप ट्रेंड हमें देखने को मिलेगा और यहाँ पे हम आसानी से प्रॉफिट बना सकते हैं। तो आपको STOPLOSS HUNTING के बाद डरने की जरूरत नहीं है, बस जो ट्रेंड आप चल रहे थे, जो ट्रेंड के साथ आप चल रहे थे वही आपको फॉलो करने की जरूरत है। यहाँ पे हम दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं, ब्रिटानिया के डेली टाइम फ्रेम पे आते हैं। <clears throat> अब यहाँ पे आपको देखने की जरूरत है कि आपका नीचे साइड भी STOPLOSS HUNTING हुआ और ऊपर साइड भी हंटिंग हुआ है। अब यहाँ पे हमें कैसे ट्रेड लेना, हमने क्या देखा कि यहाँ पे अप ट्रेंड चल रहा है, तो यहाँ पे हम उसी ट्रेंड के साथ जाएंगे, हमारा यहाँ पे एसएल हिट होगा ही होगा, हमें यहाँ पे लॉस होगा ही होगा। हम लॉस से अपने आप को नहीं बचा सकते, लेकिन इस लॉस को हम रिकवर जरूर कर सकते हैं। अगर इस लॉस को आप रिकवर नहीं करें तो आप बहुत बड़ा गलती करें, आप सही स्ट्रेटजी का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पे भी वही काम करेंगे, जैसे प्राइस इसके हाई को ब्रेक करके ऊपर निकला, यहाँ पे हम बाय साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे। जो भी हमारा एसएल पहले था वो एसएल के साथ हम कंटिन्यू करेंगे। फिर प्राइस आपका यहाँ पे अपसाइड की तरफ गया और ये जो अपसाइड मूव दिखाया ये हमारा पहला टारगेट प्राइस बन जाता, तो ये हमारे टारगेट प्राइस को आसानी से हिट कर देगा। यहाँ पे जो हमारा STOPLOSS HUNTING हुआ उसमें तो जो लोग बाई किए होंगे उनको तो यहाँ पे प्रॉफिट मिल जाएगा, लेकिन जो लोग यहाँ पे सेल किए होंगे उनका यहाँ पे क्या होगा, उनका यहाँ पे एसएल हिट हुआ होगा और उनको यहाँ पे लॉस उठाना पड़ा होगा। तो अब जो लोग सेल किए होंगे वो क्या करेंगे, अब यहाँ पे आप निगेटिव ट्रेंड नहीं है, डाउन ट्रेंड नहीं है, रेंज बाउंड मूव है, फिर भी आप यहाँ पे सेल करें तो थोड़ा सा रिस्क बना रहता है, लेकिन फिर भी अगर आपका एसएल हिट हुआ है तो थोड़ा बहुत आपको चांसेस मिलेगा। इसके नीचे जाते ही आप चाहो तो सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट कर सकते हो। लेकिन अगर ये क्लियर कट अप ट्रेंड में हुआ, यहाँ पे रेंज बाउंड मूव दिखा रहा है इसलिए यहाँ पे हम सेल कर रहे हैं, लेकिन अगर आपका अप ट्रेंड में ऐसा कुछ होता है तो आपका एसएल हिट होगा ही होगा नहीं होगा। और अगर ये आपका अप ट्रेंड में होता है तो यहाँ पे आपका एसएल तो हिट होगा ही नहीं होगा, जो भी हिट होगा टारगेट प्राइस हिट होगा। तो उस टाइम पे सोचने वाली बात ही नहीं है। ये कब सोचने वाली बात है, जब मार्केट आपका रेंज बाउंड हो या फिर डाउन ट्रेंड में हो और वहां पे जाके इस तरह से हमें अपसाइड में टेल देखने को मिल जाए, तभी सोचने वाली बात है। तो इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, इसके नीचे जाते हैं हम सेल साइड की तरफ जा सकते हैं और ये हमारा टारगेट प्राइस रह जाएगा, इसके करीब आया और जैसे हमने देखा है कि नीचे में टेल आया यानी सेलर्स कमजोर हुए, हम इसके आसपास क्या करेंगे, एग्जिट कर लेंगे। यानी जो यहाँ पे हमारा लॉस हुआ है उस लॉस को काफ़ी हद तक यहाँ पे हम रिकवर कर सकते हैं, क्योंकि एसएल हंटिंग के बाद ये हमें रिकवरी का मौका देता है, यानी लॉस को रिकवर करने का एनी how यहाँ पे मौका जरूर मिलता है और आपको उस मौका से फायदा उठा के लॉस को रिकवर करना है, क्योंकि यहाँ पे हम एसएल हिट होने से अपने आप को बचा नहीं सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं कि आपको एसएल हंटिंग के पीछे का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा और यहाँ से हम अपने आप को कैसे बचाते हुए लॉस को हम कैसे रिकवर करते हुए कैसे यहाँ से हम प्रॉफिट बना सकते हैं वो भी आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। सो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आगे ये चीज़ आपके लिए बहुत काम में आने वाला है और इसको आपको इम्प्लीमेंट भी करना है। सो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए ताकि इस तरह के और भी हम सीरियस टॉपिक पे रेगुलर बेसिस पे वीडियो बनाते रहेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।